नमस्कार दोस्तों, आप सभी का हमारे YouTube channel chart trade में मैं Vijay Meena बहुत बहुत स्वागत करता हूं। दोस्तों, आज के इस वीडियो के अंदर हम बात करेंगे hdfc amc के stock के बारे में। इस वीडियो के अंदर हम hdfc amc के stock के चार्ट की एनालिसिस करेंगे। अगर आपके पास में ये stock है या आप इसके अंदर खरीदारी करना चाहते हैं तो आपको क्या करना चाहिए, पूरी जानकारी हम इस वीडियो में जो चार्ट की एनालिसिस करेंगे उससे आपको मिल जाएगी। तो मैं आपसे गुजारिश करूंगा कम से कम पूरा वीडियो देखने की कोशिश करें। तो देखिए, आज के दिन के अगर हम इसके भाव की बात करें तो चौबीस सौ पचास रुपए आज का इसका क्लोजिंग भाव है और चौबीस सौ पचास रुपए हो गया। मार्केट कैप लगभग बावन हजार करोड़ रुपए की मार्केट कैप है। अगर देखिए दोस्तों, पहली बार चैनल पे आए हो तो सब्सक्राइब कर लीजिए चैनल को। फ्री TELEGRAM CHANNEL के साथ जुड़ना चाहते हैं तो वीडियो के डिस्क्रिप्शन में हमने लिंक दे रखा है, वहां पे जाके आप हमारे TELEGRAM CHANNEL के साथ में ज्वाइन हो सकते हैं। अब चलेंगे चार्ट पे, देखेंगे किस तरह का चार्ट हमें hdfc amc का लग रहा है। तो देखिए दोस्तों, ये hdfc amc का हमारे पास में एक वीकली चार्ट देख रहे हैं हम, ठीक है। ये वीकली चार्ट है, आप पहले बिल्कुल सिंपल चार्ट है, ठीक है। इस चार्ट को देखिए आपको क्या समझ में आ रहा है, ठीक है। उसके बाद मैं इसके ऊपर मेरी एनालिसिस करके मैं आपको दिखाऊंगा कि इस stock के अंदर मुझे क्या लग रहा है। तो ये पूरा सिंपल चार्ट है, कैंडलस्टिक चार्ट पैटर्न है। आप देखिए आपको क्या समझ में आ रहा है, कौन सा चार्ट पैटर्न समझ में आ रहा है, इसके अंदर कौन सी ट्रेंड लाइन आ रही है, क्या हो रहा है, ठीक है। उसके बाद आपको कमेंट्स करके बताना है कि भैया मुझे इस चार्ट के अंदर ये समझ में। अब देखिए दोस्तों, यहाँ पे हमने hdfc amc का जो वीकली चार्ट है उसके अंदर कुछ लाइन बना दी है, कुछ जोन बना दिए और यहाँ पे हमने लिख दिया है बॉक्स नंबर हमारे पास में, ये देखिए एक नंबर, ये दो नंबर, ये तीन नंबर, ठीक है। मैं आपसे गुजारिश करूंगा पहले आप एक काम करिए, इस पूरे जो मैंने बनाया ना वीडियो को पॉज करिए, रोकिए वीडियो को यहीं पे और एक इसका स्क्रीनशॉट ले लीजिए आप। इससे यह फायदा होगा कि अगर आपको hdfc amc के stock के अंदर खरीदारी करनी है, कभी प्रॉफिट बुकिंग करना है, तो ये जो मैंने बना रखा है इसके अंदर आप देख लीजिए hdfc amc कहाँ पे काम कर रहा है, उसके हिसाब से ही आपको करना है, ठीक है। तो यहाँ पे हमने कुछ तीन बॉक्स बना दिए हैं hdfc amc के लिए। ये एक नंबर का बॉक्स है, ये दो नंबर का बॉक्स है, ये तीन नंबर का बॉक्स है। तो hdfc amc है वो कुछ हमारे इस बॉक्स के अंदर काम कर रहा है। तो यहाँ पे देखो जब लिस्टिंग हुई थी तो stock नीचे गिरा, ये डबल बॉटम बनाया, ठीक है। यहाँ पे इसने सपोर्ट लिया, एक बार इसका रेजिस्टेंस लिया और तुरंत ऊपर निकल गया, ठीक है। उसके बाद गिरावट आई थी और यहाँ पे देखिए फिर गिरावट आई। जो पहले हमारा रेजिस्टेंस का काम कर रहा था वो अब ये सपोर्ट का काम किया है, ये सपोर्ट का काम किया। और यहाँ पे जो लेवल है हमारे पास में लगभग साढ़े सत्ताईस सौ के आसपास का, ये रेजिस्टेंस का लेवल है, ये रेजिस्टेंस रहा। इसके बाद देखो रेजिस्टेंस ब्रेक हुआ तो ये सपोर्ट रहा। और यहाँ पे जो तैंतीस सौ पचास के आसपास का लेवल है ये इसके लिए बॉक्स नंबर तीन का रेजिस्टेंस है। एक बार रेजिस्टेंस, दो बार, तीन बार रेजिस्टेंस लिया है। तो अब देखिए इस समय hdfc amc हमारे बॉक्स नंबर दो के अंदर काम कर रहा है और इस समय जहां पे stock है वो इस बॉक्स के लगभग मध्य के अंदर काम कर रहा है। तो यहाँ पे खरीदारी इस समय बिल्कुल नहीं बनती है, ठीक है। या तो हमको क्या करना है कि hdfc amc को इस दो हज़ार के लेवल के पास में आने दीजिए। अगर किसी भी गिरावट में hdfc amc दो हज़ार के पास आता है यहाँ पे, तो ये बेस्ट लेवल होगा हमारे पास खरीदारी करने के लिए, ठीक है। अब इसका ये मतलब नहीं है दोस्तों कि दो हज़ार के पास आया और आप खरीदने के लिए भाग गए, नहीं, आने दीजिए, रिवर्सल होने दीजिए, उसका कंफर्मेशन होने दीजिए, तब हम बाइंग करेंगे, ठीक है। इसके बाद अगर ये 2000 का लेवल ब्रेक हो जाता है तो उसके बाद अगला हमारे पास ये है, ठीक है। और 2000 के लेवल के बाद जब स्टॉक ऊपर जाएगा तो ये जो 2750 के आसपास का लेवल है ये निश्चित तौर पे अब रेजिस्टेंस बन के आएगा, क्योंकि दो बार पहले बन चुका है और अब भी ये रेजिस्टेंस बन के आएगा। तो हमारा जो बॉक्स नंबर दो है, नीचे की तरफ 2000 की रेंज, ऊपर की तरफ साढ़े सत्ताईस सौ की रेंज, इस साढ़े सात सौ रुपए के अंदर हमारा बॉक्स नंबर दो है। इसके बाद अगर साढ़े सत्ताईस सौ निकल जाता है तो साढ़े सत्ताईस सौ से लेके साढ़े तैतीस सौ, चौंतीस सौ का ये बॉक्स नंबर तीन है हमारा। तो जैसे ये साढ़े सत्ताईस सौ के लेवल ब्रेक कर देगा तो फिर इसके लिए साढ़े तैतीस सौ, चौंतीस सौ का टारगेट निकल के आएगा। तो कुछ नहीं करना, आपको देखना है कि hdfc amc हमारे कौन से बॉक्स के अंदर काम कर रहा है, उसके हिसाब से हमको इसके अंदर ट्रेड लेना है। तो देखिए इस समय हमारा सभी मूविंग एवरेज के नीचे काम कर रहा है, कोई बाइंग नहीं बन रही है, ठीक है। और देख लीजिए कौन से बॉक्स के पास बन काम कर रहा है, उसके हिसाब से आपको ट्रेड लेना है। और देखिए DISCLAIMER है, ये वीडियो सिर्फ एक एजुकेशन के मकसद से है, खरीदारी बिकवाली करने की कोई राय नहीं है। मैंने सिर्फ इस वीडियो को एक एजुकेशन के मकसद से बनाया है। बाकी आप सभी का हमारा वीडियो देखने के लिए बहुत-बहुत धन्यवाद।